Hello students, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में देखेंगे बड्स और उसके टाइप्स। तो आ, कई बार हमें कंफ्यूजन होता है terminal bud और axillary bud का और नोड्स और internode का। तो ये इस वीडियो में मैं आपको क्लियरली समझाऊँ समझा दूंगी कि जो terminal bud क्या होती है। Terminal bud मतलब जो एंड में होती है, जो शूट सिस्टम होती है उसके जो टिप में जो बड रहती है उसको कहेंगे terminal bud. हम जानते हैं ना कि किसी को अगर कैंसर हो जाता है तो हम उसको क्या नाम देते हैं, terminal disease. मतलब इससे आगे अब जीना मुश्किल है। ओके, तो यहाँ terminal bud का मतलब है इससे आगे और कोई बड नहीं है, ये सबसे लास्ट वाली, मतलब ये बड जो है वो एंड ऑफ the plant है, तो इसलिए उसको कहते हैं terminal bud. और axillary bud मतलब जो साइड के ब्रांचेस में जो बड आती है उसको बोलेंगे axillary bud. तो terminal मतलब जो शूट के टिप में हो वो terminal bud, और axillary bud मतलब जो ब्रांचेस के साइड्स में ग्रो होती है वो axillary bud. अब node क्या है? Node जो है वो जहाँ से एक ब्रांच निकलती है वो एक node हुआ, ये दूसरा node हुआ यहाँ पे। तो ये दो दो node के बीच की जगह जो है उसको कहेंगे internode. Internode ये node एक है और ये दूसरी node है यहाँ पे, तो उसके बीच की जगह ये हुई internode. तो node मतलब जहाँ से कोई नया ब्रांच निकल रहा है वहाँ आप देखेंगे थोड़ा थिक भी हो जाता है प्लांट, तो वो वो जगह का कहेंगे node. और दो नोड्स के बीच की जो जगह है ये वाली, उसको कहेंगे इंटर। इंटर मतलब उनके बीच का, एक दो node के बीच की जगह को internode कहेंगे। तो I hope ये चार टर्म्स आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको समझ में आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thanks for watching.